दोस्तों, अगर आपका भी फॉर्म कहीं से रिजेक्टेड हो गया है post matric scholarship का फॉर्म, या तो इंस्टीट्यूट लेवल से या फिर physical verification या फिर डिस्ट्रिक्ट मेकर या फिर डिस्ट्रिक्ट चेकर या फिर जो है होम डिस्ट्रिक्ट चेकर, कहीं से भी रिजेक्टेड हो गया है तो यह वीडियो आप ही लोगों के लिए है। आप लोग जो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेशन होने वाला है, इसलिए वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, जिन सबका रिजेक्टेड हो गया है उन सब के लिए बिहार गवर्नमेंट की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया है। वो नोटिस में क्या क्या लिखा हुआ है चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ। दोस्तों, जैसे ही post matric scholarship का वेबसाइट खोलिएगा तो आप लोग के सामने यह नोटिस दिखेगा। इंपॉर्टेंट नोटिस करके दिया हुआ है, last date of for correction of defective और rejected application by student is पंद्रह आठ दो हज़ार बीस। यहाँ पे जो है देख सकते हैं लास्ट डेट आप लोग को जो है rejected फॉर्म को जो है सही करवाने का लास्ट डेट जारी कर दिया गया है, जो कि पंद्रह अगस्त तक है। दोस्तों, उस पर उसके बाद यहाँ पे जो है क्लिक here का ऑप्शन दिया है। क्लिक here का ऑप्शन पे जैसे ही हम लोग हम लोग क्लिक करते हैं तो आप लोगों के सामने जो है एक इंपॉर्टेंट नोटिस आ जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंट नोटिस आ चुका है और यहाँ पे जो है बस कुछ नहीं लिखा गया है। चलिए मैं सिंपल शब्दों में आप लोग को समझा देता हूँ कि इसमें क्या लिखा हुआ है। आप लोग स्क्रीनशॉट लेके उसको पढ़ भी सकते हैं। लिखा हुआ है जो है जो सब scholarship अप्लाई किए थे उन्नीस से बीस, बीस से इक्कीस और इक्कीस से बाईस वाले सेशन में, उन सब जिन सब छात्रों का जो है रिजेक्ट कर दिया गया था, यानी कि जिन सब छात्रों का रिजेक्ट कर दिया गया था, उन सब छात्रों ने जो फिर से उसको सही नहीं किया है, सही नहीं किया है, जिसके कारण जो है बिहार सरकार का क्या मानना था कि मैं जो है हर एक स्टूडेंट को पैसा दूंगा, ऐसा मानना था। बट कुछ कुछ स्टूडेंट का डॉक्यूमेंट के वजह से या फिर किसी किसी के वजह से जो है रिजेक्ट कर दिया गया है। उन सब छात्रों के द्वारा द्वारा जो है दोबारा से सही अपलोड डॉक्यूमेंट जो है अपलोड नहीं कराया गया है, तो उसके चलते जो है इसको वेरिफिकेशन करने में बहुत ही दिक्कत हो रहा है। इसके चलते जो है बिहार गवर्नमेंट ने एक अंतिम डेट जारी कर दिया, यानी कि अंतिम डेट जारी कर दिया है, जिससे आप लोग जो है ध्यान से आप लोग सही करवा लीजिएगा। और अंतिम डेट कब तक है? पंद्रह आठ दो हज़ार बीस तक। जैसा कि आप सबको दिख रहा होगा पंद्रह आठ दो हज़ार बीस तक है लास्ट डेट रखा गया है। अब दोस्तों काम की बात मैं कर लेता हूँ। अगर आप लोगों से सही नहीं हो पा रहा है, यानी कि आप लोगों से अगर जो है अपडेट नहीं हो पा रहा है, यानी कि आप लोग खुद से जो है रिजेक्टेड को जो है सही नहीं कर पा रहे हैं, और जिन सब छात्रों का रिजेक्टेड है, मैं सिर्फ उन लोग उन लोगों के लिए बात कर रहा हूँ, जिन सब का पेंडिंग है उन सब को लिए मैं नहीं बात कर रहा हूँ। जिन सब का रिजेक्टेड है वह सब क्या कर सकते हैं, इस हमने जो नंबर दिख रहा है इस पर आप लोग को मैसेज या कॉल करना है। और यहाँ पे जो है आप लोग को जो जो जिस जहाँ जहाँ से कहीं से भी रिजेक्टेड कर दिया गया है, या फिर इंस्टीट्यूट लेवल हो या फिर physical verification कहीं से भी रिजेक्टेड किया गया हो, तो आप लोग जो है इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं और अपना जो है आवेदन को सही करवा सकते हैं। दोस्तों मेरे द्वारा सही करवा सकते हैं और मेरे टीम के द्वारा, जिसका एक नॉर्मल चार्ज लिया जाएगा। नॉर्मल चार्ज कितना रुपया है? पचास रुपया नॉर्मल चार्ज है, जो कि कुछ ज़्यादा नहीं है। आप लोगों को scholarship लेना है तो कम से कम पचास रुपया तो खर्चा कर ही सकते हैं, क्योंकि नहीं आने से अच्छा है ना कुछ तो scholarship आ जाए। यानी कि आप लोग का अगर रिजेक्टेड हो गया तो आप लोग जो है सामने दिए गए नंबर पर जरूर कॉन्टैक्ट करें। और दोस्तों आशा करता हूँ आप, आप लोगों को जो है वीडियो पसंद है, अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करके इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।